अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर रीजिये साथ ही बेल आइकन के बटन को दबा कर पावर आफ नॉलेज के नए वीडियो को सबसे पहले पाईए हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक मेडिसिन जिसका नाम है क्लोपी काड दोस्तो ये मेडिसिन हार्ट पेशेंट के लिए यूज होती है जिने हार्ट अटेक या हार्ट स्ट्रोक की शिकायत है ये उन लोगों के लिए यूज की जाती है दोस्तो इस medicine में जो component या ingredient दिया गया है content है clopido grill दोस्तो अगर आप इस type के drug वगरा use करते हैं कोई medicine तो इस वीडियो में आखिर तक मेरे साथ बने रहीएगा मैं दूँगा इसकी पूरी जानकरी आपको इस वीडियो में चलिए बढ़ते हैं आगे वीडियो में तो सबसे पहले देखते हैं कि यह इसको बनाने वाली company कौन सी है दोस्तो इसको बनाने वाली company सिपला है बहुत ही branded और standard company है इसके products भी बहुत अच्छे होते हैं और दोस्तो इसकी जो price है वो मैं आपको बता देता हूँ इसकी price और इसकी expiry जो है दोस्तो इसकी price है 97 रुपीज जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है 97 रुपीज है और इसकी expiry है 2022 तक तो चलिए देखते हैं अब इसके क्या-क्य uses हैं यानि ये किन लोगों के लिए use किया जाता है क्लोपीडो ग्रिल दोस्तो ये एक टाइप का blood thinner होता है और ये heart attack या heart stroke persons को दिया जाता है यानि जो इस टाइप के patients होते हैं ये उन लोगों को दिया जाता है या उन लोगों को दिया जाता है जिनके body में blood circulation की problem होती हो या उस type का disease होता हो तो ये उन लोगों को दिया जाता है तो चलिए देखते हैं कि ये काम कैसे करता है दोस्तो ये एक type का blood thinner होता है और जब ये आपकी body में जाता है तो आपकी नसों में जो खून flow होता है जो खून बहता है उसको ये आसानी से बहने में मदद करता है तो चलिए दोस्तो अब मैं आपको बताता हूँ इसके precautions यानि इसको use करने से पहले आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है तो चलिए मैं बताता हूँ दोस्तो इसमें inactive ingredient होता है तो अपने डॉक्टर से जरूर concern कीजिए इसको use करने से पहले बिना अपने को जरूर बताना है ताके वो आपको इस medicines के alternate दे सके और दोस्तो precautions में मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप alcohol या शराब वगएरा के आदी हैं या आप usually आप उसको use करते हैं या पीते हैं alcohol तो आपको stomach bleeding वगएरा हो सकती है तो इसको use करने से पहले य या शराब वगएरा पीते हैं तो इस medicines को आप use ना करें तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि इस drug की क्या-क्या side effects हैं दोस्तो side effects में हो सकता है कि आपको सर दुके हो सकता है vomiting हो stomach pain हो constipation भी हो सकता है और आपको दिखने में धुनलापन भी आ सकता है और आपकी kidney में problem हो सकता ह दोस्तों अगर kidney में problem हो तो उसकी एक sign ये है कि आपका urine जो amount है changes हो जाएगा उसमें दोस्तों इसके allergic reaction भी हो सकते हैं जैसे कि आपको खुजली वगएरा हो सकती है या आपकी skin का color change हो सकता है दोस्तों खुजली में होने में आपको face पर या आपकी जबान पर या आपके गल आपको कुछ side effects या इसके अलावा कुछ भी side effects होते हैं तो आप अपने doctor से जल्दी से concern कीजिए और अपने doctor को बताइए कि ये medication आपको suitable नहीं है ताके वो doctor आपको इसका alternate दे सके